अगर आप भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है। सीआरपीएफ कांस्टेबल भर्ती की तैयारी में जुटे उम्मीदवार फॉर्म भर सकते हैं। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहे, हम आपको सारी जानकारी बताएंगे। आपको बता दें कि गृह मंत्रालय ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है। इस अधिसूचना में बताया गया है कि central reserve police force CRPF में एक दशमलव तीन जीरो लाख कांस्टेबल की भर्ती की जाएगी। नोटिफिकेशन के अनुसार इस भर्ती में कुल एक लाख उनतीस हजार नौ सौ उनतीस पदों पर नियुक्तियां होंगी और इस भर्ती में महिला और पुरुष के लिए अलग-अलग पद रिजर्व किए गए हैं। ऐसे में जो लोग इस भर्ती में आवेदन करना चाहते हैं वो सीआरपीएफ के ऑफिशियल वेबसाइट C R P F dot G O V dot in पर जाकर इसके बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं। यही नहीं, वो यहाँ से यह जान सकते हैं कि इसमें कैसे अप्लाई किया जाएगा। जारी नोटिफिकेशन के अनुसार सीआरपीएफ में कांस्टेबल की भर्ती के लिए कुल एक लाख उनतीस हजार नौ सौ उनतीस पदों को भरा जाएगा। ऐसे में इन पदों में से एक लाख पच्चीस हजार दो सौ बासठ पद पुरुष उम्मीदवारों की भर्ती होगी। वहीं चार हजार छह सौ अड़सठ पदों को महिलाओं के लिए रिजर्व रखा गया है। जिन युवाओं को इस भर्ती में सेलेक्ट कर लिया जाएगा, सीआरपीएफ कांस्टेबल भर्ती 2023 को लेकर अधिसूचना के मुताबिक ग्रुप सी के अंतर्गत पे लेवल तीन उन्हें हर महीने इक्कीस हजार सात सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हजार एक सौ रुपये तक की सैलरी दी जाएगी। वहीं आपको बता दें कि अधिसूचना के मुताबिक ये भर्ती कांस्टेबल जनरल ड्यूटी के लिए ही होगी और इसमें केवल भारतीय नागरिक ही भर्ती हो सकते हैं। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि इस भर्ती में नेपाल और भूटान के नागरिकों को वरीयता नहीं दी जाएगी। ऐसे में इस भर्ती में वही उम्मीदवार ही केवल अप्लाई कर सकते हैं जिनकी उम्र 18 से 23 साल के बीच का हो। इस भर्ती में एसटी और एससी कैटेगरी वाले उम्मीदवारों की आयु सीमा में पाँच साल की छूट दी जाएगी। वहीं ओबीसी कैटेगरी के युवाओं के लिए यह छूट तीन साल के लिए होगी। इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपको किसी भी बोर्ड से 10वीं पास होना या फिर उसके बराबर की पढ़ाई ज़रूरी है। ऐसे में जो लोग इस भर्ती के लिए आवेदन करेंगे उन्हें एफिशिएंसी टेस्ट और लिखित परीक्षा से गुजरना होगा और इन दोनों को पास करना होगा। बताया जा रहा है कि इस भर्ती के लिए अगर कोई पूर्व अग्निवीर भी अप्लाई करता है तो उसे फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट से गुजरना होगा। बता दें कि इससे पहले सरकार ने यह ऐलान किया है कि वह आने वाले दिनों में खाली पदों पर नियुक्तियां करेगा। ऐसी ऐलान के तहत यह भर्ती निकाली गई है। तो अगर आप भी इस पद के लिए इच्छुक हैं तो जल्द ही अप्लाई करें, क्योंकि फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 25 अप्रैल तक ही है। तो अगर आप भी आर्मी में जाना चाहते हैं और देश की सेवा करना चाहते हैं तो ऐसे में आपके लिए यह एक बहुत ही सुनहरा अवसर है। आप जल्द से जल्द फॉर्म अप्लाई कर ले। फिलहाल के लिए खबर में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।